बच्चों, आज हम sets of numbers के बारे में और types of sets के बारे में समझते हैं, ठीक है? तो यह है natural numbers, natural numbers को हम n से denote करते हैं, 1, 2, 3, सारे natural numbers 1 से शुरू होंगे, ठीक है? और जितने भी natural numbers से हमको n से show करते हैं, whole numbers को हम w से show करते हैं, whole numbers 0 से शुरू होते हैं, 0, 1, 2, 3, 4, ठीक है? और i या फिर z से हम i और z का use करते हैं for integers, जितने भी integers, integers का मतलब है कि जितने भी positive और negative जितने भी numbers हैं, उनको हम z से या i से denote करते हैं Next है rational numbers, rational numbers मालूम है जो numbers p upon q की form में होते हैं वो rational numbers कहलाते हैं, उनके लिए q यूज करते हैं इसका, मतलब है कि p upon q से z, p belongs to z, पे z को belongs करता है, heals matVES integer numberlocode kakma दियर z का मतलब है, कि इस p में इन में से कोई भी number हो सकता है positive भी हो सकता है, और negative b हो सकता है, q belongs to z, q b ? useless positive B और negative B हो सकता है, but एक condition और है इसमें q does not belongs to 0, मतलब q 0 नहीं होना चाहिए, q जो है नीचे वाले संक्या 0 नहीं होनी चाहिए, बाकी और इसके लागा कोई भी हो, q में, और p में, p तो 0 भी चलेगा और ये भी, है न, सिर्फ q 0 नहीं होना चाहिए, तो ये जो है, ये rational numbers किलाते है, rational numbers को हमें q से denote करना होता है तो ये तो होगए sets of numbers, अब आई types of sets, type of sets में सबसे पहला है finite set, finite set is set in which the process of counting of elements surely comes to an end, जिसकी हमें निश्यत संक्या, मतलब मालूम है कि इस संक्या पर end हो जाएगा इसका, है न, निश्यत, वो कलाएंगे finite sets, for example, set of all prime numbers less than 100, 100 से कम के सारे prime numbers, तो ये क्या एक limited है इसमें, पता है कि इस और एक निश्यत संक्या पर end होगा इसका, है न, तो वो कलाएंगे finite set, दूसरा है जैसे example set of all persons on the earth, एर्थ पर जितने भी persons उनकी भी counting की जा सकती है, है न, तो ऐसे numbers या ऐसी चीज़ें जिनकी हम counting कर सकते हैं, वो क infinite set कलाएंगा, दूसरा है type, infinite set, infinite न, uncountable चीज़े, जैसे, a set which consists of an uncountable number of distinct elements, uncountable, इसको uncount नहीं कर सकते, जैसे, for example, set n, of all natural numbers, all natural numbers बहुत से हैं, है न, और वो खरवोता को बहुत सी संख्या आती, तो इसमें भी हम इसको count नहीं कर सकते, तो ये कलाएंगा, infinite set, तो इसके अलावे भी बहुत तरीकी के sets होते हैं, वो मैं next वीडियो में आपको बताऊंगी, आज के लिए, इतना आप अच्छे से समझ लीजे, ठीक है, इसमें कोई doubt हो, तो आप मुझे comment box में comment लिका पूछ सकते हैं, मैं उसको फिर से explain कर दूंगी, ठीक है?